आज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ बची हुई रोटी का चूरमा कैसे बनाते हैं। अक्सर कई घरों में ऐसा हो जाता है कि रोटियाँ बच जाती हैं और फिर उन रो, बची हुई रोटियों का कैसे यूज़ किया जाए। आज मैं आप सबके साथ वही रेसिपी शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो आज दोपहर को हमारे घर भी रोटियाँ बच गई तो रोटियाँ बच गई तो अब हम क्या करें इन रोटियों का? तो मेरे माइंड में एक आइडिया आया, क्यों ना इन सारी रोटियों को अच्छे से हम ग्राइंड कर लें एक मिक्सी जार में। तो मैंने प्लेट ली और साथ में एक मिक्सी जार भी रख दिया और एक एक करके रोटी को मैंने अच्छे से तोड़ लिया और उसके बाद मैंने इसको डाल दिया मिक्सी जार में फ्रेंड्स। हम इसका बिल्कुल बारीक पाउडर बना लेंगे क्योंकि हम चूरमा जो बना रहे हैं तो उसमें पाउडर का यूज़ होता है। तो रोटियाँ सारी सॉफ्ट हैं और अब हम इसको अच्छे से सारी रोटियों को ग्राइंड कर लेंगे फ्रेंड्स। और आप सब वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना और स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते रहना, तभी आपका जो चूरमा है अच्छा बनेगा और बहुत ही डिलीशियस बनने वाला है। चाय के साथ शाम को आप इसे खा सकते हैं फ्रेंड्स। तो हमने मिक्सी जार में सारी रोटियाँ रख दी और ग्राइंड कर ली। फिर हमने एक साइड में कढ़ाई रख ली है, उसमें मैंने वन सर्विस स्पून घी डाल दिया है। घी को अच्छे से हम गरम करेंगे। गरम होने के बाद हम जो रोटी को हमने ग्राइंड किया है मिक्सी जार में, उस चूरमे को हम डाल देंगे घी में। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने वाली हूँ कि जब भी आप आठ बची हुई रोटी का चूरमा बनाएं तो उसको आप घी में ही बनाएं, कोई भी ऑयल में मत बनाना। घी में बहुत ही अच्छा बनता है और आपके फैमिली मेम्बर्स को भी पसंद आएगा और वो कहेंगे कि ये ऐसी रोटियाँ का चूरमा आप बार-बार बनाते रहें, इतना डिलीशियस बनता है ये चूरमा। अच्छे से हम इसको मिक्सअप कर लेंगे घी में और जब ये अच्छे से रेडी हो जाएगा ना, गोल्डन ब्राउन कलर का क्रिस्पीनेस जब आ जाएगी, उस टाइम पर हम इसमें ऐड करेंगे जैगरी पाउडर, शक्कर जिसे बोलते हैं। तो मैंने इसमें डेढ़ सर्विस स्पून शक्कर डाल दी है। आप चाहें तो इसमें चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं डाइट का भी हिसाब रखते हुए और शुगर फ्री चीज़ को रखते हुए तो मैंने इसमें शक्कर डाली है और अच्छे से हम इसको मिक्सअप कर लेंगे। जो डाइट पर हैं और वो चाहते हैं हेल्दी खाना पर लेकिन चीनी अवॉइड कर रहे हैं, तो वो इस टाइम पर शक्कर डाल दें और अच्छे से हम मिक्सअप कर लेंगे और हेल्दी हमारे अंदर जाएगा घी तो हमारा ये चूरमा बन के रेडी है फ्रेंड्स। तो फिर देर किस बात की है, आप सब भी ये डिलीशियस चूरमा ज़रूर बनाना और देखो आपकी बची हुई रोटी भी यूटिलाइज़ हो गई है। तो वीडियो अच्छी लगे तो please like, share and subscribe my channel friends. और आपको नेक्स्ट वीडियो में क्या खाना पसंद है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स।